Hello friends, welcome back to Soumya corner. आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। सर्दियाँ आ चुकी हैं और ऐसे में पराठे जो हैं वो सबको बहुत पसंद आते हैं। तो आज हम भी लेकर आए हैं बहुत tasty से और थोड़े डिफरेंट से गोभी के पराठे जो सबको बहुत पसंद आते हैं। तो चलिए बना लेते हैं। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अपने व्यूज़ मुझे ज़रूर बताया कीजिए। तो चलिए बनाते हैं गोभी के tasty से पराठे। तो सबसे पहले मैंने गोभी ली है और उसको मैंने फूल जो है उसके वो अलग निकाल लिए हैं और उनको धो के अच्छे से साफ़ कर लिया है और इनको मैंने इस तरह से छलनी में डाल दिया था जिससे कि पानी जो है इनका एक्स्ट्रा निकल जाए। अब जो कद्दूकस होता है वो लेंगे और इसका देखिए ये बहुत पतला होता है और दूसरा बहुत मोटा होता है, तो जो मीडियम साइज़ का ये कसने वाला होता है हिस्सा उस साइड से हम इसको घिस लेंगे। इस तरह से देखिए पूरे गोभी को हमने अच्छे से ग्रेट कर लेना है। और ये देखिए ये आपको लड्डू की तरह इसलिए दिख रहे हैं क्योंकि मैंने पूरी गोभी कसने के बाद उसको अच्छे से कपड़े में डाल के उसको निचोड़ लिया था। इस ऐसा आप ज़रूर कीजिएगा, मॉइस्चर जो है इसमें रहता है तो वो पूरा पानी जो है इसका अच्छे से निकल जाता है। अब डाल देते हैं कुछ फ्लेवर। तो सबसे पहले हम डाल रहे हैं चटपटा बनाने के लिए मिर्ची। आपको जितनी पसंद है, कम खाते हैं कम डालिए, नहीं खाते हैं तो मत डालिए। तो मैंने यहाँ पे हरी मिर्ची डाल दी और अब डाल रहे हैं गोभी के पराठे की जान जो कि होती है अदरक। अदरक ज़रूर डाल इसमें डालिएगा, टेस्ट जो है वो बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा मैंने इसमें डाल दिया है ज़ीरा और जीरे के साथ ही अब हम इसमें डाल देंगे अजवाइन। ये देखिए थोड़ी सी अजवाइन भी डाल दी है, इससे क्या रहेगा, पेट भी आपका ठीक रहेगा। और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है हींग और इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे ये देखिए धनिया पाउडर। ये आप जितना चाहें अपनी पसंद के हिसाब से डाल सकते हैं। और थोड़ा सा मैंने इसमें डाल दिया है चाट मसाला। और चाट मसाले के साथ ही मैं इसमें खूब सारा हरा धनिया डाल दूँगी जो कि इसमें बहुत अच्छा लगता है। और थोड़ा सा डाल देंगे मसाला। मसाला आप मैगी मसाला लीजिए, गरम मसाला लीजिए, आपको जो मसाला पसंद है वो डाल लीजिए। और थोड़ा सा इसमें डाल देंगे लाल मिर्ची। इन सब चीज़ों को अब हमने अच्छे से मिक्स कर देना है। और नमक इस टाइम पे अब हम जो ऐड है वो नहीं करेंगे। जब हम बनाने वाले होंगे बिल्कुल तब हमने ऐड करना है। अब देखिए मैं इसको बनाने के लिए तैयार थी बिल्कुल, तो मैं अब नमक इसमें ऐड कर रही हूँ। आपको ये नहीं है कि नमक डाल के आपने इसको एक घंटे के लिए, आधे घंटे के लिए छोड़ दिया, नहीं, इसमें क्या होगा, पानी छोड़ देगा ये। तो इसमें नमक आप तभी डालिएगा जब आप बनाने वाले हों। तो अब नमक हमने ऐड कर दिया है, तो चलिए फटाफट से अब हमने पराठे जो है वो बना लेंगे। ये देखिए बिल्कुल पूरी तरह से हमने इसको मिक्स कर देना है, जिससे कि ये ना हो कि कहीं नमक ज़्यादा हो जाए कहीं कम हो जाए।
तो आटा भी मैंने पहले से ही लगा दिया था, थोड़ा सा नमक और एक चम्मच इसमें मैंने घी ऐड कर दिया था और सॉफ्ट इसका मैंने आटा लगा लिया है और आधा घंटा के लिए मैंने इसको रख भी दिया था। अब इसकी एक देखिए इतना पेड़ा ले लेंगे और इसके इस तरह से कटोरी की शेप देते हुए अपनी उंगलियों से इस तरह से घुमाते जाएँगे और इसको हम अंदर से गहराई देते जाएँगे इसमें, क्योंकि हमने इसमें अभी मिक्स डालना है जो हमने गोभी का बनाया है। तो ये देखिए इस तरह से इसको थोड़ी गहराई देते हुए हमने बना लिया है और अब इसमें हम जितना आएगा उतना आराम से फिल कर देंगे इस तरह से। और जिस तरह से हम मोमोज़ बनाते हैं ना, उसको बंद करते हैं, तो उसी तरह से हमने इसको बनाना है। इस तरह देखिए मोदक की शेप देते हुए, ट्विस्ट करते हुए इस तरह घुमाएंगे और ये लीजिए पेड़ा हमारा तैयार हो गया है। अब इसमें सूखा आटा लगाएंगे और इसको बेल लेंगे। जो पराठे होते हैं, चाहे वो गोभी के हों या फिर आलू के हों, थोड़े से वो थिक होते हैं, थोड़े से मोटे होते हैं वो। इस तरह से अब हमने इसको बेल लेना है, ये देखिए। और चलिए अब सेक लेते हैं इसको घी लगा के अच्छे से। आप चाहें तो इसकी ऐसे ही पूरियाँ भी बना सकते हैं। ये देखिए हमने घी इसमें लगा दिया था और इसको अच्छे से सेक लिया है। अब ये देखिए कितना tasty सा हमारा पराठा जो है वो बनके तैयार हो गया है। बिल्कुल फटाफट से बन जाएगा, तो क्यों ना हम इसको अपने ब्रेकफास्ट में शामिल करें। बच्चों को ये बहुत पसंद आने वाला है, आपका भी ये फेवरेट हो जाएगा। और आप इसमें चाहें तो थो, कुछ थोड़े फ्लेवर और ऐड कर सकते हैं। खूब सारा हरा धनिया डालिए, मेथी भी साथ में आप ऐड कर सकते हैं, या फिर प्लेन आप इसको गोभी का रख सकते हैं। तो ये थी आज की हमारी रेसिपी, उम्मीद है पसंद आई होगी। Thank you very much, bye bye.